जब बाहुबली आनंद मोहन का पूरा परिवार कैमरे के सामने रोने लगा और बताने लगा कि वे क्या महसूस कर रहे हैं। आनंद मोहन की आंखों में आंसू होता है। आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद उनके ठीक बगल में खड़े होकर अपना आंसू पोंछती हैं, तो उसके ठीक बगल में बेटी सुरभि आनंद खड़ी होती हैं और वो भी रोने लगती हैं। और विधायक बेटे चेतन आनंद, उनके आंखों से भी आंसू निकलता है, वे भी रोने लगते हैं। और नब्बे के दौर के सबसे बड़े बाहुबली आनंद मोहन का पूरा परिवार कैमरे के सामने रोने लगता है। वे आगे क्या कुछ कहते हैं, वहां पर केक भी काटा जाता है और केक क्यों काटा जाता है, सब कुछ कहानी आगे आपको बताएंगे। बताएंगे कि आनंद मोहन क्या कुछ कहते हैं, उनकी पत्नी लवली आनंद क्या कहती हैं और उनकी बेटी कौन सी कहानी सुनाती हैं। आप बाकी अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह वीडियो मां भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा प्रायोजित है। मां Bhavani decor private limited marble, tiles और ग्रेनाइट बेचती है। अगर आपको भी अपने सपनों का घर बनवाना है तो इनसे संपर्क कीजिए। अगर आपका घर मुजफ्फरपुर के बाहर है फिर भी ये लोग बेहद सस्ते दाम में आपके घरों तक मार्बल और टाइल्स को पहुंचाएंगे। तो आपको अगर और अधिक जानकारी चाहिए तो नीचे आपको एक नंबर दिख रहा होगा, उस पर कॉल कीजिए, बातचीत कीजिए, आपको वहां पर सारी जानकारी मिल जाएगी। अब हम लोग वापस आते हैं बाहुबली आनंद मोहन पर। बाहुबली आनंद मोहन लगभग पंद्रह साल के बाद जेल से बाहर निकले हैं। उनकी बेटी सुरभि आनंद बताती हैं कि पंद्रह साल से हमारे परिवार में कोई केक नहीं कटा था। मौका था लवली आनंद का जन्मदिन, मतलब कि आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद का जन्मदिन था, तो जन्मदिन के मौके पर वहां पर केक काटा जा रहा था। कहा जा रहा था कि पंद्रह सालों के दौरान पहली बार घर में कोई सेलिब्रेशन हो रहा है। पंद्रह साल से आनंद मोहन के घर में कोई सेलिब्रेशन नहीं हो रहा था। यह सब कुछ उनकी बेटी कहती है। इसके बाद आनंद मोहन अपने आंखों में आंसू लेते हुए कहते हैं कि जो हुआ ठीक हुआ, आगे जो होगा ठीक होगा। लवली आनंद रोने लगती हैं, रोते हुए कहती हैं कि आप इसे खुशी के आंसू कह लीजिए या गम के आंसू कह लीजिए या कह लीजिए कि ये मिश्रित भाव है, वो सब कुछ है जो आज आंसुओं के रूप में निकल रहा है। वहां पर आनंद मोहन ठीक बगल में खड़े रहते हैं। कभी आनंद मोहन मुस्कुराते हैं तो कभी उनकी आंखें भर जाती हैं। इसके बाद विधायक बेटे चेतन आनंद बातचीत करते हैं। वे बताते हैं कि कैसे पिताजी जब जेल में थे तब हम लोग बातचीत करते थे और इसी दौरान पुरानी कहानी को सुनाते हुए चेतन आनंद रोने लगते हैं, उनके आंखों में आंसू होते हैं और उसके बाद चेतन आनंद वहीं पर कैमरे के सामने जब रोते हैं तब उनके बगल में खड़ी उनकी मां और उनके बगल में खड़े उनके पिता आनंद मोहन, हर किसी की आंखें नम हो जाती हैं और बाहुबली आनंद मोहन का पूरा परिवार कैमरे के सामने रोने लगता है।
कल बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी जो लवली आनंद है, उनके जन्मदिन के मौके पर केक काटा जा रहा था। वहां पर तमाम लोग पहुंचे थे, लेकिन विशेष तौर पर परिवार के लोग ही थे। मीडिया के एक आध लोग वहां पर पहुंचे थे। आनंद मोहन ने बाकायदा मीडिया वालों से जेल से छूटने के बाद बातचीत की और एक लंबे अरसे के बाद इतने खुशी के साथ आनंद मोहन ने बातचीत की। वो आनंद मोहन जिनके इशारे पर कहा जाता था कि नब्बे के दौर की राजनीति हिलती है, जिनके बारे में कहा जाता था कि लालू यादव और नीतीश कुमार के समकक्ष अगर बिहार का कोई नेता खड़ा हो सकता है तो वो आनंद मोहन है। और वो आनंद मोहन पंद्रह साल तक जेल में गुजारते हैं। पंद्रह साल तक जेल में गुजारने के बाद जब बाहर आते हैं तब बार बार कहते हैं कि जो हुआ वो अच्छा हुआ, जो होगा वो भी अच्छा होगा। और सब कुछ कहते हुए कैमरे के सामने उनके आंखों में आंसू होता है और इसके बाद बाहुबली का पूरा परिवार कैमरे के सामने भावुक हो जाता है, पूरा परिवार रोने लगता है। फिलहाल राजपूतों के एक समय में सबसे बड़े नेता आनंद मोहन, जिनको नीतीश कुमार और लालू यादव के सामने बड़ा देखा जाने लगा था, वो आनंद मोहन आज जेल से बाहर हैं, लेकिन पैरोल पर वो बाहर आए हैं। हालांकि सब कुछ सरकार के ऊपर निर्भर करता है, अगर सरकार चाहेगी तो आनंद मोहन जेल से हमेशा के लिए मुक्त हो सकते हैं। और फिलहाल हमने आपको बताया, वो तस्वीरें दिखाई जब एक बाहुबली का पूरा परिवार, जिस बाहुबली से पूरे बिहार को प्रभावित किया था, पूरा परिवार जिस पूरा बिहार जो है जिस बाहुबली की चर्चा करता था, उस बाहुबली का पूरा परिवार कैमरे के सामने भावुक है। बाकी आप आनंद मोहन के बारे में क्या सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। आगे जो कुछ नई जानकारी, जो कुछ नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।